हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं INA versus NZA Dream eleven prediction, यानी कि गाइस जो आपको India A versus New Zealand A के बीच में कल थर्ड ओडीआई मैच जो आपको खेला जाता दिखेगा, इस मैच के बारे में गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। एकदम अच्छे से गाइस पूरी जानकारी इस मैच के रिलेटेड आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो में बने रहें गाइस। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है और सर्च करना है at the rate S K eleven expert, आप कैपिटल लेटर में सर्च करिएगा। उसके बाद गाइज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, जिसमें ऑलरेडी चौंतीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुके हैं। तो आप भी ज़्यादा लेट ना करें, जितना जल्दी हो सके हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। अब चलिए गाइस यहाँ पर हम अपनी एनालिसिस स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले वेन्यू से स्टार्ट करेंगे। तो ये गाइस मैच खेला जाने वाला है एम चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में, ठीक है। और चेन्नई के पिच के बारे में तो गाइस आप जानते होंगे, यहाँ पर स्लो विकेट ज़्यादातर रहती है, जहाँ पर स्पिनर्स काफ़ी अच्छा करते हैं। लेकिन इस सीरीज़ में गाइस फास्ट बॉलर्स ने भी अच्छा किया है, ठीक है। जनरली आपने आईपीएल के मैचेस देखे होंगे जिसमें यहाँ पर सीएसके की टीम यहाँ पर स्पिनर्स को ज़्यादा खिलाती थी, ठीक है, और स्पिनर ज़्यादा अच्छा करते थे, ठीक है। तो वही सेम पिच है गाइस, और यहाँ पर अगेन स्पिनर्स तो अच्छा करेंगे ही, लेकिन इस सीरीज़ में फास्ट बॉलर भी अच्छा कर रहे हैं। और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, जो दो ओडीआई मैचेस बोल रहे हैं उसका डेटा बोल रहा है, आप देख सकते हैं। फर्स्ट ओडीआई में न्यूजीलैंड ए ने एक सौ सड़सठ किए दस विकेट पर, इंडिया ए ने एक सौ सत्तर किए तीन विकेट पर, ईजिली चेज किया। विकेट्स तेरह गए जिसमें से नौ फास्ट को गए, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर फास्ट बॉलर ने डोमिनेट किया। सेकंड मैच में अगेन पिच थोड़ा ज़्यादा स्लो ही, क्योंकि पहला मैच हुआ था जिसमें सत्तर ओवर ऑलरेडी हो चुके थे, तो सेकंड मैच में पिच स्लो हुई, जहां पर देखेंगे तो न्यूजीलैंड ए ने दो सौ उन्नीस किए और इंडिया ने अगेन चेज कर लिया दो सौ बाईस करके, और यहाँ पर सोलह में से नौ फास्ट को विकेट गई, लेकिन सात स्पिन को मिला, ठीक है। तो फर्स्ट मैच में देख सकते हैं क्लियरली फास्ट बॉलर ने डोमिनेट किया, लेकिन सेकंड मैच में स्पिनर्स ने भी अच्छा किया, ठीक है। तो ये थर्ड मैच होने वाला है, तो अगेन पिच और ज़्यादा स्लो इस मैच में होने वाली है। तो मेरे हिसाब से इस मैच में जो स्पिनर्स रहेंगे वो ज़्यादा की रहेंगे, और साथ में ऐसे फास्ट बॉलर जो कि स्लोअर बॉल्स अच्छा डालते हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात का गाइस। तो बैटर्स के ऊपर हमें प्रेफर करना है स्पिनर्स को, और साथ में यहाँ पर जो फास्ट बॉलर हैं जो कि स्लोअर बॉल सब ज़्यादा अच्छा डालते हैं उनको, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। अब चलिए गाइस सबसे पहले यहाँ पर हम इंडिया ए टीम पर आते हैं। तो इंडिया ए की टीम के लिए गाइस यहाँ पर पृथ्वी शॉ ओपनिंग कर रहे हैं, ठीक है। दोनों मैचेस खेले हैं, फर्स्ट में इन्होंने सत्रह रन किए और दूसरे में सतहत्तर, ठीक है। तो सेकंड मैच काफ़ी तगड़ा खेले। इनके साथ में ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग कर रहे हैं जो कि दोनों मैच डिसेंट खेले, फर्स्ट में फोर्टी वन एंड सेकंड में थर्टी। वन डाउन रजत पाटीदार यहाँ पर लास्ट मैच में आए थे। फर्स्ट मैच में गाइस राहुल त्रिपाठी खेले थे, ठीक है, जिन्होंने थर्टी वन रन किए थे।
लेकिन लास्ट मैच में यहाँ पर रजत पाटीदार आए थे, जिन्होंने फर्स्ट मैच में 41 किए और 45 किए नॉट आउट और सेकंड में 20। टू डाउन संजू सैमसन आए, ये भी डिसेंट खेले, फर्स्ट मैच में 29 नॉट आउट और सेकंड में 37। थ्री डाउन तिलक वर्मा आए थे लास्ट मैच, फर्स्ट मैच ये खेले नहीं थे लेकिन जीरो रन करके गए और बॉलिंग दो ओवर की की लेकिन विकेट नहीं मिला, ठीक है। फोर डाउन पर ऋषि धवन आए थे, ठीक है, जिन्होंने बाईस रन किए नॉट आउट, साथ में अभी तक दो मैचेस में इन्होंने नौ ओवर की बॉलिंग की है, एक मेडन उसमें डाला, अट्ठाईस रन दिए और दो विकेटें ली है, ठीक है, यानी कि अच्छी बॉलिंग की है। फिर राज बाबा आए थे यहाँ पर फाइव डाउन पर, ये भी फर्स्ट मैच नहीं खेले थे लेकिन बैटिंग से ये सेकंड मैच में जीरो रन करके गए, साथ में पाँच ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर एक विकेट था। सिक्स डाउन पर शार्दुल ठाकुर आए थे जिन्होंने 25 रन किए नॉट आउट और साथ में दोनों मैचेस की बॉलिंग में गाइस अभी तक इन्होंने 16 ओवर टोटल डाले जिनमें इनके नाम पर चार विकेट है, ठीक है। फिर राहुल चौहर एक ही मैच खेले हैं लास्ट वाला, जिसमें नौ ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर दो विकेट था। कुलदीप यादव दोनों मैच खेले हैं, लास्ट मैच में हैट्रिक लेकर आ रहे हैं, ठीक है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिखे। उन्नीस ओवर की बॉलिंग में अभी तक दोनों मैचेस में पाँच विकेट है और उमरान मलिक के पंद्रह ओवर की बॉलिंग में यहाँ पर एक विकेट है, ठीक है। उमरान मलिक भी दोनों मैचेस खेले हैं, ठीक है। बाकी शहबाज अहमद फर्स्ट मैच खेले थे जिसमें कुछ खास उनका परफॉर्मेंस नहीं आया था तो सेकंड मैच नहीं खेले। कुलदीप सेन फर्स्ट मैच खेले थे, बहुत इंप्रेसिव रहे थे, तो मेरे हिसाब से हाई चांसेस हैं कुलदीप सेन उमरान मलिक को इस मैच में रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। अब देखना होगा टीम का क्या डिसीजन होता है। बाकी यहाँ पर राहुल त्रिपाठी के भी खेलने के चांसेस हैं तिलक वर्मा पर, ठीक है। तो आप दो चेंजेस इंडिया ए की टीम में एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस मैच में, ठीक है। बाकी मुझे यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस नहीं दिख रहे। अभिमन्यु ईश्वरन, श्रीकर भरत, इनके खेलने के मुझे कम ही चांस दिख रहे हैं, ठीक है। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम दूसरी टीम न्यूजीलैंड ए पर आते हैं। तो न्यूजीलैंड ए के लिए गाइज यहाँ पर चैड बाउस ओपनिंग कर रहे हैं, जो कि दोनों मैच कुछ खास नहीं खेले, दस और पंद्रह रन ही कर, कर पाए हैं। उनके साथ में रचिन रविंद्रा आ रहे हैं जिन्होंने फर्स्ट मैच में बारह किए और दूसरे में इकसठ, साथ में अभी तक दस ओवर की बॉलिंग की है दो मैच में, लेकिन विकेट नहीं मिला है, ठीक है। वन डाउन आ रहे हैं डैन क्लेवर, इनके विकेट कीपर, वो भी दोनों मैच फ्लॉप गए हैं, ठीक है। टू डाउन आए हैं जो कार्टर, जो कि फर्स्ट मैच तो अच्छा नहीं किए लेकिन सेकंड मैच में काफ़ी अच्छा खेले, seventy two. Three three down आ रहे हैं रॉबर्ट ओडोनल, इनके कैप्टन, जिन्होंने फर्स्ट मैच में बाईस किए और दूसरे में जीरो, ये भी कुछ खास नहीं कर पाए। फोर डाउन पर टॉम ब्रूस आ रहे आए हैं आ रहे हैं, ठीक है, ये भी कुछ खास नहीं कर रहे। फाइव डाउन पर आ रहे हैं सीन सोलिया, ठीक है। सेकंड मैच डिसेंट के लिए 28, बॉलिंग में अभी तक पाँच ओवर किया लेकिन विकेट नहीं मिला है। सिक्स डाउन पर माइकल रिपन आए, जो कि फर्स्ट मैच काफ़ी तगड़ा खेले 61, ठीक है, बैटिंग से। बॉलिंग अभी तक आठ ओवर की की है जिनमें इनके नाम पर एक विकेट है, ठीक है। लॉगन वैन बिक यहाँ पर चौदह ओवर की बॉलिंग में चार विकेट है, रन्स अभी तक ज़्यादा नहीं कर पाए हैं लेकिन रन्स करना भी ये जानते हैं। जो वाकर फर्स्ट मैच में रन्स छत्तीस किए, साथ में अभी तक चौदह ओवर की बॉलिंग में दो मैच में एक विकेट है। जैकब डफी लास्ट मैच खेले थे जिसमें नौ ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर दो विकेट था, ठीक है। तो पर्सनली जो मुझे चेंजेस दिख रहे हैं न्यूजीलैंड ए की टीम में, यहाँ पर हो सकता है जो मार्क चैपमैन है बहुत अच्छे प्लेयर हैं, अगर आपको नहीं पता तो ये हांगकॉन्ग के लिए इस क्रिकेट पहले खेला करते थे, अब न्यूजीलैंड के लिए खेलते, काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर हैं। टीम चाहे तो इनको मेरे हिसाब से मौका दे सकती है, लेकिन इनका थोड़ा एबिलिटी का भी गाइस डाउट रहेगा बिकॉज इनका यहाँ पर न्यूजीलैंड के वर्ल्ड कप टीम में भी नाम है, तो अगर न्यूजीलैंड के सीरीज होने वाले होंगे अभी रिसेंट में तो वहाँ पर भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इनका डाउट है खेलने का, ठीक है, लेकिन खेल भी सकते हैं, मैं कुछ कह नहीं सकता। Fletcher, Cam Fletcher wicket keeper batter, team चाहे तो क्लेबर की जगह मौका दे सकती है। बाकी बेंजामिन लिस्टर अभी तक एक भी मैच नहीं खेले हैं, तो इनको भी टीम यहाँ पर डफी या फिर बाई चांस लॉगन वैनविक को रेस्ट देना चाहे तो इनको भी मौका दे सकती है, ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस आपको न्यूजीलैंड ए के टीम में देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर जो हमारा एनालिसिस वाला पार्ट था वीडियो का वो यहाँ पर समाप्त होता है, ठीक है। हमने स्टैट्स दोनों मैचेस का देख लिया, प्लेइंग इलेवन डिस्कस कर लिया, पिच के बारे में डिस्कस कर लिया। तो होपफुली गाइज़ वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर गाइज़ आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और गाइज़ अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। अब चलिए गाइज़ यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर गाइज, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक के अलावा आपको एक बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन जो कि आपकी कंप्लीटली लाइफ चेंज कर सकती है, जिसका नाम है 1WIN, ठीक है, जिसमें मैं ऑलमोस्ट वन ईयर से खेल रहा हूँ। ऑलरेडी गाइज वहाँ पर 23 Lakhs मैं जीत चुका हूँ। सारा प्रूफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो इस कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन का भी आपको लिंक मिल जाएगा गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो आप चाहें तो एक बार ज़रूर 1WIN को यहाँ 1WIN पर खेल कर देख सकते हैं, बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है, ठीक है। आप एक बार जरूर ट्राई करके देखिए गाइस। मात्र पाँच सौ रुपये आप वहाँ पर मिनिमम डिपॉजिट करके यहाँ पर बेट लगाकर खेल सकते हैं, ठीक है। और मैं आपके लिए रेगुलर हर वीक में यहाँ पर 1WIN का वाउचर गिव अवे भी करवाता हूँ, तो आप चाहे तो फ्री में भी खेल सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना होगा वाउचर गिव अवे के लिए, ठीक है। बाकी मैं काफ़ी सारे वीडियोज़ भी बना चुका हूँ 1WIN के रिलेटेड, चैनल पर आपको मिल जाएगा वीडियो, तो आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। आप सारा कुछ एकदम अच्छे से 1WIN के बारे में समझ जाएंगे, फिर गाइस आप इजीली 1WIN पर खेल पाएंगे, ठीक है। जरूर ट्राई करके देखिए गाइस, एक बार जरूर खेलिए 1WIN पर। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और आप बहुत तगड़ा विनिंग करेंगे, ठीक है। और आप, आप प्रॉफिट में भी बहुत तगड़ा रहेंगे गाइस। और अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको Betting Prediction भी देता हूँ अपने टेलीग्राम चैनल पर, जो कि ऑलमोस्ट एटी परसेंट सही जाती है। तो आप चाहे तो मेरी Betting Prediction के साथ खेल कर भी काफ़ी तगड़ा जीत सकते हैं, ठीक है। तो 1WIN को जरूर चेकआउट करेगा गाइस, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अब चलिए सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहां पर आपको संजू सैमसन, डैन क्लेबर, ये दोनों प्लेयर खेलते दिख रहे हैं। यहाँ पर नो डाउट यहाँ पर जो बेस्ट ऑप्शन हमारे लिए अवेलेबल है वो संजू सैमसन ही है, ठीक है। काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, अनफॉर्चुनेट, अनफॉर्चुनेट थे यहाँ पर, यहाँ पर इनका वर्ल्ड कप में नाम नहीं आया, स्टैंड बाय में भी नहीं आया, ठीक है। लेकिन काफ़ी कमाल के प्लेयर हैं गाइस, थोड़े से कभी-कभी जल्दबाजी कर जाते हैं, लेकिन एलिगेंट प्लेयर हैं, ठीक है। बहुत अच्छा लगते हैं जब ये खेलते हैं तो, ठीक है। तो मैं इनको ही प्रेफर करूंगा, आप टीम में लीजिए। डैन क्लेबर टी ट्वेंटी के ज़्यादा अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है, एज कंपेयर टू ओडीआई।
ठीक है, तेजी में खेलना पसंद करते हैं, दोनों मैच कुछ खास नहीं कर पाए हैं और यहाँ पर स्पिन कितना अच्छा खेल पाएंगे ये मैं नहीं बता सकता गाइस, इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड इनको नहीं करूँगा, ठीक है। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहाँ पर अगर मार्क चैपमैन खेल गए तो न्यूजीलैंड ऐसे सबसे अच्छे बैटर रहेंगे, ठीक है, जो कि स्पिन बहुत अच्छा खेलते हैं, तो ध्यान रखिएगा अगर खेल गए तो ये हमारी टीम में हंड्रेड परसेंट रहेंगे। बाकी राहुल त्रिपाठी भी खेलते हैं, अच्छे डिफरेंशियल पिक बनेंगे, लेकिन अभी नहीं खेल रहे तो हम ध्यान नहीं देंगे। यहाँ पर पृथ्वी शॉ खेले जो कि लास्ट मैच काफ़ी तगड़ा खेले, ओपनिंग पर आपको मिल जाएंगे। रॉबर्ट और डोनाल्ड काफ़ी नीचे आ रहे हैं और उतना कुछ खास भी अभी तक नहीं कर पाए, तो मैं उतना अभी स्मॉल लीग टीम में रिकमेंड नहीं करूंगा इनको। वैसे प्लेयर अच्छे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। जो कार्टर अच्छे पिक रहेंगे स्मॉल लीग टीम के लिए, काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर है। लास्ट वन ईयर से मैं इनको देख रहा हूँ, काफ़ी तगड़ा डोमेस्टिक में हर यहाँ पर खेल रहे हैं न्यूजीलैंड में, ठीक है, तो इनका ध्यान रखिएगा। फिर ऋतुराज गायकवाड़ हैं, दोनों मैच अच्छा खेले ये भी ओपनिंग पर, अच्छे प्लेयर है, कंसिस्टेंट है, आपने इनको चेन्नई सुपर किंग्स के लिए काफ़ी अच्छा करते देखा होगा, ठीक है, तो आप इनको ले सकते हैं। बाकी टॉम ब्रूस काफ़ी नीचे आ रहे हैं तो मैं नहीं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, ठीक है। तिलक वर्मा भी नीचे हैं, थोड़े खेलने के भी कम चांस है इस मैच में। चैड बाउस ठीक प्लेयर है, इनकंसिस्टेंट है, ओपनिंग पर है, मैं उतना नहीं रिकमेंड करूंगा। रजत पाटीदार बहुत ज़्यादा कमाल की डिफरेंशियल पिक, अगर आपको नहीं पता गाइस तो अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ ओडीआई सीरीज में इनका सिलेक्शन भी हो गया है, ठीक है, और इनके डेब्यू करने के भी हाई चांसेस हैं, और आपने आईपीएल में परफॉर्मेंस देखा होगा इनका बहुत तगड़ा था, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इनका कमाल के डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकते हैं इस मैच में, ठीक है। मैं अभी के लिए यहाँ पर पृथ्वी शॉ को ले रहा हूँ, जो कार्टर को ले रहा हूँ और गायकवाड़ को ले रहा हूँ, ठीक है, इन तीनों बैटर्स के साथ जा रहा हूँ। बाद में हम देखेंगे कि हमारी टीम में पा-, पाटीदार के लिए जगह बनती है या नहीं, ठीक है। अब आते हैं गाइस ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर आपको मिलेंगे रचिन रविंद्र, जो कि इंपॉर्टेंट पिक है, ओपनिंग पर आपको मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छे यहाँ पर गाइस ऑलराउंडर हैं, ठीक है, यंग प्लेयर है, रन्स करेंगे, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालेंगे, इंपॉर्टेंट पिक है, ठीक है। यहाँ पर स्पिनर्स का रोल बहुत ज़्यादा रहेगा तो लेना बनता है। फिर माइकल रिपन एक और कमाल के left arm chinaman bowler, already मैंने बताया नेदरलैंड्स के लिए पहले ये खेला करते थे, ठीक है, बहुत अच्छे यहाँ पर चाइनामैन बॉलर हैं, रन्स करना भी जानते हैं। रिसेंट में न्यूजीलैंड के लिए भी गाइज इन्होंने डेब्यू कर लिया, ठीक है, तो इनको भी लेना बनता है। सिंसोलिया उतना बॉलिंग नहीं कर रहे, वैसे डिसेंट ऑलराउंडर हैं, ठीक है, मैं उतना फिर भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप ट्राई करिए, ठीक है। यहाँ पर ऋषि धवन अच्छा कर रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छे ऑलराउंडर है। लास्ट सीजन का इनका डोमेस्टिक सीजन बहुत तगड़ा था, आईपीएल में भी ठीक इनका परफॉर्मेंस आया था, अच्छे ऑलराउंडर है, इंडिया के लिए भी खेल चुके हैं, तो गाइस मैं इनको भी लेकर ही चल रहा हूँ। राज बाबा बहुत अच्छे प्लेयर, बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं उभरते हुए, ठीक है। इनको गाइस आपने आईपीएल में तो उतना अच्छा करते नहीं देखा होगा, लेकिन जो रिसेंट में ही अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप हुआ है जिसमें इंडिया की टीम जीती है, उसमें गाइस ये टीम के सबसे मेन प्लेयर थे और प्लेयर ऑफ द सीरीज थे गाइस, बहुत अच्छे उन यहाँ पर गाइस उन्होंने परफॉर्मेंस दिया था। ये रन्स करना भी जानते हैं, साथ में विकेटें लेना भी जानते हैं, ठीक है। तो ग्रैंड लीग टीम में राज बाबा अगर खेलते हैं तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर शहबाज अहमद भी है, इनका भी सिलेक्शन हो गया है यहाँ पर इंडिया के टीम में साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी आई सीरीज में, ठीक है। तो इनका भी आईपीएल सीजन वैसे काफ़ी अच्छा था, रन्स करना जानते हैं, बॉलिंग अच्छा कर सकते हैं, ठीक है, और इस पिच पर अच्छा रह सकते हैं गाइस ये पिक अगर खेलते हैं तो, ठीक है। तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। बाकी अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेंगे Jacob Duffy fast bowler, Shardul Thakur मिलेंगे फास्ट बॉलर जो कि रन्स करना भी जानते हैं, मस्त पिक है, ठीक है। कुलदीप यादव मस्त पिक है, स्पिनर है, कमाल के लेफ्ट आर्म चाइना मैन, ठीक है। भले अभी इंडिया की टीम में नहीं है लेकिन इनके पास बहुत अच्छा मौका है यहाँ पर इंप्रेस करके फिर से इंडिया टीम में जगह पाने का, ठीक है। तो इनको मैं लूँगा। फिर लॉगन वैन बीक है जो कि कुछ रन्स करना भी जानते हैं, नैदरलैंड्स के लिए वैसे गाइस ये यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर न्यूजीलैंड ए के लिए खेल रहे हैं, ठीक है। कुछ काफ़ी अच्छे बॉलर हैं गाइस, जेन्युइन विकेट टेकर हैं, तो मैं इनको भी टीम में जरूर लेकर जाऊंगा। फिर राहुल चहर हैं, काफ़ी अच्छे यहाँ पर लेग स्पिनर, आपको पता ही है होगा गाइस, यहाँ पर लास्ट अंडर 19 वर्ल्ड कप में इंडिया टीम के साथ भी ये थे, परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं था लेकिन अच्छे लेग स्पिनर है, विकेट टेकर है, तो ये काफ़ी कमाल के डिफरेंशियल पिक है। बाकी कुलदीप सेन फर्स्ट मैच काफ़ी इंप्रेसिव थे, खेल गए ये भी, तो अच्छे पिक बनेंगे। उमरान मलिक अभी तक उतने अच्छे नहीं रहे हैं, ठीक है, और मेरे हिसाब से इस, इस पिच पर उनके लिए ज़्यादा मदद भी नहीं रहेगी, ठीक है, क्योंकि ये स्लो पिच है और उमरान मलिक तेज़ डालना पसंद करते हैं, तो मेरे हिसाब से इस पिच के हिसाब से उमरान मलिक उतने अच्छे चॉइस नहीं है, ठीक है, कि आप अपनी टीम में लीजिए। बाकी ग्रैंड लीग में आप चाहें तो एक आध टीम में ले सकते हैं। जो वाकल काफ़ी अच्छे ऑफ स्पिनर, इस पिच के हिसाब से काफ़ी अच्छे डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकते हैं, आप इनको कंसीडर कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस, इस बात का। तो अभी के लिए गाइस हमें लास्ट प्लेयर लेना है, यहाँ पर हम ले सकते हैं जैकब डफी को जो कि अच्छे फास्ट बॉलर हैं, न्यूजीलैंड के भी खेल चुके हैं। राहुल चहर को हम ले सकते हैं, ठीक है, जो वाकल को ले सकते हैं, और साथ में बैटर सेक्शन में हम ले सकते हैं रजत पाटीदार को। तो ये कुछ ऑप्शन हमारे पास निकल कर आ रही है जिनमें से हम अपना प्लेयर ले सकते हैं गाइस। और अग-, अगर अभी के लिए आप मुझसे पूछेंगे तो मैं राहुल चहर के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पर इंडिया ए की पहले बैटिंग रहती है तो मैं रजत पाटीदार को भी टीम में लेने का पूरा सोचूंगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अगर गाइज यहाँ पर इंडिया ए की पहले बॉलिंग रही तो आप एक और काम कर सकते हैं, यहाँ पर ऋषि धवन की जगह भी पाटीदार कर सकते हैं, ये भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात का। तो गाइज ये बन जाता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर सीवीसी की मैं बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पर मैं सीवीसी के लिए आपको जो प्लेयर रिकमेंड करने वाला हूं वो गाइज रहेंगे यहाँ पर रचिन रविंद्रा, जो कि आपको ओपनिंग के साथ बॉलिंग करके देंगे, ठीक है। उसके अलावा माइकल रिपन जो कि सिक्स डाउन बैटिंग के साथ आपको बॉलिंग करके देंगे, ठीक है। और उसके अलावा गाइज यहाँ पर और जो मैं प्लेयर रिकमेंड करूँगा वो शार्दुल ठाकुर हैं, जो कि आपको मीडियम फास्ट डाल कर देंगे और साथ में रन्स करते दिखेंगे, ठीक है। कुलदीप यादव रिकमेंड करूँगा, काफ़ी अच्छे स्पिनर, आप इन चारों को मेरे हिसाब से सीवीसी कर सकते हैं। बाकी बैटर में से करना हो तो यहाँ पर गाइज पृथ्वी शॉ है, गायकवाड़ है, सैमसन है, ये सब काफ़ी अच्छी अच्छी ऑप्शन अवेलेबल हैं, आप इनको भी सीवीसी कंसीडर कर सकते हैं गाइज। तो बहुत अच्छी अच्छी सीवीसी का ऑप्शन है इस मैच में और सभी अपना डिफरेंट यहाँ पर सीवीसी लाने वाले हैं, तो आप भी गाइज खुद का सीवीसी सेलेक्ट करने की ट्राई करें, ठीक है। मुझसे पूछेंगे तो मैं अभी के लिए अपनी कैप्टनसी यहाँ पर रचिन रविंद्रा को दे रहा हूँ, ठीक है, और साथ में वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ शार्दुल ठाकुर को, ठीक है। यहाँ पर आपको चेंज करना हो चेंज कर सकते हैं। सेफ सीवीसी ऑप्शन पृथ्वी शॉ है, संजू सैमसन है, आप इनको कंसीडर कर सकते हैं। डिफरेंशियल में माइकल रिपन आएंगे, कुलदीप यादव आएंगे, ठीक है, तो आप इनका ध्यान रखिए गाइस। तो ये बनता है गाइस अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टीम में चेंजेस होने वाली है।
फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो गाइस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम अपडेट आपको वहां पर मिल जाएगी। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइस मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।